Which of the following system will the radius of the first orbit minimum? अब n is equal to one के लिए, n is equal to one principal quantum number के लिए इसमें से radius मिनिमम को किसकी होगी? तो radius का एक्सप्रेशन क्या है कि radius is equal to R naught और N square upon N square upon Z और are not की वैल्यू 0.529 और ये आ जाएगा एन स्क्वायर अपान जेड और ये एंगस्ट्रॉन। तो इतनी जो radius है, this is basically nothing, this is the radius of the general atomic hydrogen like particle के लिए radius है। अब n is equal to one रखोगे, n is equal to one रखोगे तो ये radius मुझे दिखेगा, ये radius मुझे दिखेगा 0.529, ये radius मुझे 0.529 और अपान z और एंगस्ट्रॉन में होता है। अब ये radius है जब n is equal to one रखोगे, ग्राउंड पहला orbit, ठीक है, तो उसकी radius। अब इसमें से मिनिमम कौन होगा? R मिनिमम, हमें आर मिनिमम तब होगा जब z की वैल्यू मैक्सिमम होगी, है ना। आर मिनिमम तब होगा जब z की वैल्यू मैक्सिमम होगी। अब z की वैल्यू मैक्सिमम इसमें से किसकी होगी? देखो हाइड्रोजन लिथियम के लिए z की वैल्यू थ्री होगी, ठीक है, सिंगल आयनाइज हीलियम के लिए z की वैल्यू टू होगी, ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का आइसोटोप्स है तो z की वैल्यू वन है और ये हाइड्रोजन z की वैल्यू वन है, मतलब ए ऑप्शन सही है, ठीक है, ए ऑप्शन सही है। इसके लिए जो है जेड पहला orbit मिनिमम होगा और होना भी चाहिए यार। इलेक्ट्रॉन जब जेड बढ़ेगा तो प्रोटॉन की संख्या बढ़ेगी और अगर उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स है वो न्यूक्लियस से फिजिकली बहुत क्लोज आ जाएंगे तो radius कम हो जाएगा, है ना। इंटरेस्टिंग कहानी।